जिट करता है, मैं जिट करती है, तो आप समझो My sister's recipe, so this is not my recipe, it's my sister's recipe क्या आप जानते हैं कि सोनिया गांधि और राहुल गांधि क्या खाते हैं? उन्हें क्या खाना सबसे ज्यादा पसंद है और उनकी पसंद्यदा डेश कौन सी है? कॉंग्रिस निता राहूल गांधी ने दुनिया को अपनी किचन से रूबारू कराया है कॉंग्रिस की पूर्वद्यक्ष सोनिया गांधी विदेश से लोटते ही एक वेंचन खाना जरूर पसंद करती है वह है अरहर की दाल और चावल ने साल की पूर्वसंध्या पर कॉंग्रिस की पूर्वद्यक्ष राहूल गांधी के यूट्यूब चैनल पर जौरी एक वीडियो में सोनिया गांधी ने अपने खाली की पसंद को साजा किया वीडियो में दोनों ने ता संत्रे का मुरब्बा बनाते हुए नजर आ रहे हैं वहीं वीडियो में राहूल कहते हैं कि यह उनकी बहन प्रियांका की मा यादे और मुरब्बा शीशक वाले वीडियो में दोनों मा बेटाच सोनिया और राहूल गांधी भूजंग के बारे में हलका फुलका मजाग भी करते नजर आ रहे हैं मुरब्बा बनाते समय राहूल गांधी कहते हैं यदि भाजपा वालों को जैम लेना है तो वे भी ले सकते हैं आप क्या कहती हैं मम्मी इस पर सोनिया गांधी ने चुटकी लेते हुए का वे इसे हम पर ही फेक देंगे इसके बाद राहूल हसने लगे और उनोंने कहा ये अच्छा है हम इसे फिर से उठा सकते हैं वीडियो में राहूल गांधी ने संत्रे तोड़ने से लेकर उन्हें छीलने और इससे मुरब्बत तयार करने की रेसिपी के बारे में विस्तार से बताया गांधी वीडियो में कहते हुए सुनाई देते हैं ये मेरी बहन प्रियांका की रेसिपी है प्रियांका ने ही इस रेसिपी को ढूंडा और उसमें सुधार किया मैं बस इसे बना रहा हूँ वहीं आपको बता दें कि पांच मिनेट से अधिक के इस वीडियो में सोनिया ने कहा वे जिद्धी है यानि कि राहुल और मैं भी जिद्धी हूँ हम दोनों जिद्धी है तो आप समझ ही सकते हैं उनके बारे में उन्हें क्या पसंद है इस पर सोनिया गांधी ने कहा वे बहुत प्यारा है और बहुत ख्याल रखता है खास कर जब मैं ठीक नहीं होती तो राहुल और प्रियांका दोनों मेरा ख्याल रखते हैं बाकी देखे और क्या कुछ बाते हुई सोनिया गांधी और राहूल गांधी की इन्हें मित्रों परिजनों को भेजने के लिए तैयार किया गया है सोनिया गांधी और राहूल गांधी का ऐसा अंदाज आपको कैसा लगा हमें कविन बॉक्स में जरूर बताए